हेलो बच्चों, let's see this question and here this question say what is corn law. Question आपसे बोल रहा है कि corn law क्या है, तो हमारे क्वेश्चन का की कॉन्सेप्ट क्या है, corn law. हम corn law के बारे में पढ़ेंगे। देखो बच्चे, ये एक तरीके का कानून होता है जिसमें हम बाहर के देशों से कोई भी सामान खरीदने पर ट्रेड रिस्ट्रिक्शन लगा देते हैं, उसको बोला जाता है corn law. Basically food items को खरीदने में आपको ये तो पता है कि अगर कोई कंट्री है और अगर ये बाहर से कोई भी सामान खरीद रहे हैं तो इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं इम्पोर्ट। और अगर कोई कंट्री बाहर के देशों को अपना सामान बेच रही है तो इसको क्या बोलते हैं, इसको बोला जाता है एक्सपोर्ट। ठीक है, तो जब आप कोई भी सामान बाहर से खरीदते हो तो उसके ऊपर थोड़ा बहुत तो रिस्ट्रिक्शन लगते हैं, थोड़े बहुत तो, अ, टैक्स लगाए जाते हैं। लेकिन अगर ये टैक्स बहुत ज़्यादा बढ़ा दिए जाए रिस्ट्रिक्शन लगाने के लिए, तब इसको बोला जाता है corn law. और ऐसा हुआ था अमेरिका, सॉरी ब्रिटेन में हुआ था ऐसा। The corn law was the tariff and the other trade restriction on imposed food, food के ऊपर लगाया गया था basically. And corn law enforce in United Kingdom between the 1915 to 1946, यानी कि जो लगभग लगभग, अ, 30 ईयर्स का टाइम पीरियड था, उस टाइम पे corn law लगाया गया था यूनाइटेड किंगडम में। और ऐसा इसलिए लगाया गया था ताकि यूनाइटेड किंगडम के लोग खुद अपने देशों में खेती-बाड़ी करें। एक्चुअली ये जो टाइम पीरियड था पूरे अमा-, पूरे ब्रिटेन में उस टाइम पे इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हो रहा होता है, यूके में इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हो रहा होता है, तो जो फूड आइटम्स होते हैं उनके प्राइसेस बढ़ जाते हैं। क्यों? क्योंकि अब सब लोग तो अपनी फैक्ट्री लगा रहे हैं, एग्रीकल्चर कोई कर नहीं रहा है। तो लोग क्या करते थे, ब्रिटेन के लोगों ने करा ये कोशिश करी कि बाहर के देशों से हम खाना खरीदेंगे, लेकिन गवर्नमेंट ने उसको रोकने के लिए, इस एक्ट को रोकने के लिए क्या कर दिया, corn law लगा दिया। लेकिन बाद में बहुत लोगों ने इसका बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट किया और फिर गवर्नमेंट को फाइनली हटाना पड़ा। तो ये था पूरा corn law. और ऐसा नहीं कि सिर्फ ये corn law पे लगाए, कॉर्न पे लगाया गया था, यानी कि मक्का पे लगाया था, नहीं, वीट, बार्ले, जो भी आपके स्टेपल क्रॉप होती है उन सब पे लगाया गया था यूनाइटेड किंगडम की गवर्नमेंट के द्वारा। I hope you understand it well. Best of luck.